हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास है Samsung M11 smartphone, जो सैमसंग ने बजट रेंज में लॉन्च किया है। ये दो वेरिएंट में आता है, तीन जी बी बत्तीस जी बी दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और चार जी बी चौंसठ जी बी बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। तो चलिए देखते हैं इसी फ़ोन के हाइलाइट्स। बॉक्स को खोलते ही सबसे पहले आपको एक सैमसंग की ब्रांडिंग वाला पोर्शन मिल जाता है, जिसमें कुछ पेपर वर्क है। उसके बाद हमें बॉक्स में सबसे पहले हमारा फ़ोन देखने के लिए मिल जाता है और देखते हैं क्या क्या है इसके साथ में। तो यहाँ पे आपको एक टाइप सी केबल और एक चार्जर मिल जाता है, जो कि नाइन वोल्ट आउटपुट के साथ मिलता है। वो काफ़ी अच्छी बात है। और इसके नीचे एक सिम इंजेक्टर टूल है। इसमें ऊपर की तरफ सेकेंडरी माइक्रोफोन और 3.5 पॉइंट mm जैक, इस साइड में है वॉल्यूम की और पावर की, और दूसरी तरफ है सिम ट्रे, और नीचे की तरफ है primary microphone, USB type C charging point और स्पीकर ग्रिल। बात करें इसके प्रोसेसर की तो आपको इसमें स्नैपड्रैगन 450 का support मिलता है। बात करें अगर हमारे डिवाइस की तो सैमसंग ने काफ़ी लंबे समय के बाद मैट फिनिश लुक दिया है, जो काफ़ी प्रीमियम लुक देता है, जिसमें ऊपर की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें पहला 30 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, उसके नीचे 5 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा और उसके नीचे 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग कैमरा आता है और उसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इसकी मेन हाईलाइट है इसकी बैटरी, जो कि है 5000 मेगाहर्ट्ज़ की। अगर बात करें फ्रंट व्यू की तो आपको 6.4 इंच की टीएफटी डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है, जो कि पंच होल डिज़ाइन के साथ मिलती है और सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल का दिया गया है। ये फ़ोन तीन कलर में अवेलेबल है, ब्लैक, ब्लू और पर्पल। चलिए देखते हैं इस फ़ोन से खींची गई पिक्चर्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा और कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा। धन्यवाद।